Hello friends, welcome back to my channel. घर में सब्जियां तो आप सभी लोग उगाते हैं, पर आज हम घर में मसाले उगाएंगे और वो भी एक दो नहीं, पूरे चार तरह के मसाले, और वो भी एक साथ। जी हाँ, आज मैं जिस plant के बारे में आप लोगों को बताने जा रही हूँ, उस plant की पत्तियों में आपको पूरे चार तरह के गरम मसालों का टेस्ट और अरोमा एक साथ मिलेगा। घर में जब हम खाना बनाते हैं तो दाल, सब्जियों, पुलाव, बिरयानी, इसमें अक्सर हम साबुत गरम मसालों या पिसे हुए गरम मसालों का use करते हैं। लेकिन अगर आप इस plant को अपने घर पर लगा लेते हैं तो आपको किसी भी तरह के गरम मसाले का use करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो ये है All spice plant. इसकी पत्तियों में आपको दालचीनी, इलायची, जायफल और लौंग, इन चारों गरम मसालों का टेस्ट और खुशबू एक साथ मिलेगी। शायद इसीलिए इसका नाम All spice plant है। ये बेसिकली साउथ का plant है और इस plant को आप या तो गमलों में और या फिर ज़मीन में या मेरी तरह इस तरह ग्रो बैग में भी उगा सकते हैं। इसे उगाने के लिए इसकी मिट्टी को हमेशा वेल ड्रेन तैयार कीजिए। इसके लिए आप एक पार्ट गार्डन सॉइल, एक पार्ट सैंड, एक पार्ट कोई भी खाद ले सकते हैं। खाद हमेशा ऑर्गेनिक खाद ही use कीजिए, जैसे वर्मी कंपोस्ट या काऊ डंग कंपोस्ट। इसके लिए कभी भी केमिकल फर्टिलाइज़र का use ना करें, क्योंकि इसकी जो पत्तियां हैं उसे हम खाने के लिए use में लेंगे, तो फिर आप अगर केमिकल का use करेंगे तो वो हमारे लिए अच्छा नहीं रहेगा। गमले में भी ये आसानी से चल जाता है और अगर आप इसको ज़मीन में लगाते हैं तो ये एक छोटे पेड़ की शेप ले लेता है। अब बात करते हैं कि आप इसको use किस तरह से कर सकते हैं। तो जिस तरह आप अपने किसी भी डिश में गरम मसाले का use करते हैं, जैसे साबुत खड़े मसाले आप तड़के में डालते हैं, उसी तरह आप इस plant की एक या दो पत्ती लेकर उसको आप अपने किसी भी डिश के तड़के में डाल सकते हैं। जैसे कि हम कड़ी पत्ता या तेज़ पत्ता डालते हैं, उसी तरह आप इसकी पत्तियों को भी डाल सकते हैं। और इसकी पत्तियों को आप सुखाकर भी रख सकते हैं और फिर जैसे हम अपने तड़के में तेज़ पत्ता डालते हैं उसी तरह आप इसको डाल सकते हैं। और या फिर किसी भी सब्ज़ी, दाल, बिरयानी में जिस तरह बनने के बाद हम हरे धनिए को काट कर डालते हैं, उसी तरह इसकी पत्तियों को भी बारीक बारीक काट कर आप अपने डिश में डाल दीजिए और ऊपर से दो तीन मिनट के लिए ढक्कन लगा कर रख दीजिए। फिर ढक्कन हटाते ही जो अरोमा आएगा उससे आपकी भूख और भी बढ़ जाएगी। इन पत्तियों को आप सिंपली तोड़कर और अपने हाथ से रब करते हैं तो आपके हाथ में भी गरम मसालों की बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग जाती है।
खाने के अलावा भी इसमें बहुत सी मेडिकल प्रॉपर्टीज़ भी रहती है। ये एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल होता है। अगर आपको सर्दी हो गई है या नाक बंद हो गई है, गला ख़राब है तो आप इसकी पत्तियों को रब करके सूंघें या फिर पत्तियों को चबाने और इसका काढ़ा बनाकर पीने से भी आपको रिलीफ मिलेगा। ये plant जब मैच्योर हो जाता है तब इसमें फ्लावरिंग और फ्रूटिंग भी होती है। इसके फ्रूट्स बेरीज की तरह होते हैं जो पहले ब्राउन होते हैं और फिर पकने के बाद श्रिंक होकर ब्लैक हो जाते हैं, जैसे कि हमारी काली मिर्ची होती है।
तो आप भी इस बहुत यूज़फुल से plant को अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। और कैसी लगी आज की वीडियो आपको? अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।